नमस्कार दोस्तों रोजयना राश्य उपल तकने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें श्रात्वी बैल आइकन को प्रेश कर दें ताकि दोस्तों आपकी राश्य से जुड़ी सभी जानकारियां सबसे पहले आप तक पहुंच चके और आप उन्हें देखकर अपने जीवन के उत्तम शुखों का लाव ले शकें तो आई दोस्तों इसे के साथ आज के विडियो में हम बात करने वारे हैं 20 अपरील 2021 के आपकी राश्य उपल की बारे में सबसे पहले दोस्तों जिनका भी इसमी बड़ी है या फिर एन्निवर्सरी है आप उस शभी को महरे तरब से दे दोस्तों इसमी आपका लब लाइब स्वास्त करियर और धन के सदिकेश रहेंगी शाथी दोस्तों वीडियो के मद में आप शभी के लिए बहुत अच्छे विचार दे गए हैं जिने आपको जरूर देखेगा आपको काफी अच्छा लेगा तो आई दोस्तों बात करते हैं दोस्तों इंदिन मंगलवाद का दिन रहेगा शुकल पचकेश में तिति रहेगी और प्रनुर्वाशू नाम का इदिन अच्छत रहेगा योग की बात करें तो दोस्तों दिरिती नामाग शुवयोग शाम के शाथ बच कर 13 मिट रहेगा उचको प्रांदी इस दिन शूर न दोस्तों सोच आता है हर कोई अपने कल के लिए पर कोई यह नहीं सोचता कि आज जिसका दिल दुखाया है वो शोया होगा की नहीं दोस्तों कभी प्यार करने का दिल करे तो अपने गमों से करना शुना है जिसे जितना प्यार करो वो उतना ही दूर चला जाता है दोस्तों किसी इंसान को दुख देना इतना आशान है जितना समंदर में पतर फेगना पर ये कोई नहीं जानता कि वो कितनी गहराई तक गया होगा किसी रोज याद नो कर पाऊं तो खुदगर्ज मस्चमाईना ए दोस्त दरसल छोटी सी जिन्दगी में परिशानिया ही बहुत है जिन्दगी में मंजिलें तो मिल जाती है बस लोग नहीं मिलते जिनें हम दिल से चाहते है आशों का कोई वज़ा नहीं होता पर निकल जाने पर मन काफी हलका होता है दोस्तों किसी के दर्द की दवाबनों जखन तो हर इंसान देते हैं दोस्तों कब तक साथ निमाते हैं लोग आशों की तरह बिछर जाते हैं लोग वो जमाना और था लोग रोते थे गेरों के लिए आज तो अपनों को रूला कर मुस्कुराते हैं लोग तो चलिए इसे की साथ बात करते हैं आज की राशिवल की देनी राशिवल दोस्तों यश्मी किसी भी मुज़की जित्री को सोच समझ कर तथा संती पुन तरीके से सुलजाने का प्रयाश करें दोस्तों अध्यात्मी को अफिर धार्मिक ग्यारियों के प्रती आपका यश्मी रूजान भी बढ़ेगा घर में में हमानों की चल पल भी रहेगी तथा आप शी मेल मिलाप शब को खुशी देगा इसको प्रांदोसों यश्मी अगर आपके शावधनी को लेकर बात करें तो दोस्तों यश्मी घर में किसी वरिष व्यक्ति के स्वास्त को लेकर कुछ चिंता रह सकती है यश्मी दूसरों की नीजी मामलों में किसी परकार का हस्त भी अत्षेप ना करें और ना है कोई उन्हें शला दें अने थाब बेठे बिठाए मुझे बात में अभी आप पर पढ़ सकते हैं इश्मी अपको बता दें कि प्रस्तितीम पर वर्चस बना कर रखने के लिए आपको अपने निरले पर अटल रहना होगा शम्वात से कुछ बातें सुला सकती है इसलिए शही तरीके से बात करने का ढ़ंग आपको इसमें अपनाने की अत्यांत आउशकता होगी अपने गुर्षे पर इसमें आपको काबू करना चाहिए इसको प्राण दोस्तों यह श्मी आपके लिए समयोंगे आपके दिंचरा क लिए शम्होंगे दोस्तों आपको बता दें विद्यार्तियों की पढ़ाई अत्वा केरियर शमंदी किसी समस्या का इश में शमाधान भी मिलेगा किसी वीकारी को करने से पहले उसके शकार्त्मक और नकार्त्मक पहलों पर विचार आप आवश्च करें इससे दोस्तों कि किसी नईतिकी मित्रिया फिर पड़ोशी के साथ छोटी सी बात को लेकर शम्मद भीगर सकते हैं शंतान को कोई जिद्धी या अडियल रवाया आपके लिए चिंता का कारण भी बनेगा पर दोस्तों आपको बता दें कि यश में आपको गुश्य के बजाए श्रियम से का काम लेना चाहिए वो में शमंदी कारियों में अधिक लाब की उम्मीद यश में आपको ना करें इसको प्राण दोस्तों यश में आपके लिए श्रियम होंगे आपको बता दें कि कापी दिनों से आपको कुछ चिंताय शता रही है लेकिन उनको दूर करने के प्रतन भी के वज़शे पस्तितियों में आपको बदला भी नजर आएगा दोस्तों यश में जिवन सेली को ठीक शे बना कर हर काम को कितना वक्त देना है यह आपको तई करना होगा जिसे समस्याओं को सुल जाने के लिए आप शबल भी रहेंगे इसको प्राण दोस्तों यश में आप करना ध्यान विशेश रुप से केंद्रित रखें आप अपनी वाक्त पटूता तदा कारेश्चंता दोरा किसी भी काम को निकालने में शक्षम रहेंगे इसको प्राण दोस्तों किसी किसी समय अकारण ही मन में निराश्या और नाकारत्म विचार भी आपको महसूद होगा ह यश्में दूसरों के वेक्तिकात महमलों में बिल्कुल भी एक्स ना करें अन्य था आपकी मान आनी हो सकती है इसके इस्तिती ही बन सकती है इसको प्राण दोस्तों यश्में आपके लिए जस्मोंगी आपको बता दे कि कुछ देर तक लोगों से दुरियां बनाकर रखकर अकेले में वक्त बिताना यश में आपको आनद देगा। जिसके वज़र से आपके जो भी प्रोजेक्ट थे उसके बारे में सोच कर कुछ काम करने की कोशी से जारी रहेंगे। कुछ देर तक लोगों से दूरी बना कदा कर अकेले में वक्त बिताना आपको परसंद रहेगा। जिसके वज़र से आपके जो भी प्रोजेक्ट थे उसके बारे में सोच कर कुछ नेरले भी आप निकाल पाएंगे। कला के चितर में जो भी लोग हैं यस में उनके शबलता दिखने वाले हैं। इसके उप्राण दूसरे यस में आपके दिंचरय के लिए दोस्तों आपको बता दें कि दोपर के बात प्रस्तिती जो भी ग्रस्तिती है बहतर रहने वाली है। किसी राणीती यत्वा प्रवावशाली व्यक्ति दोवारा आपको कोई महत्पुन भवग्दी भी यस में हाशिल होने वाली है। दोस्तों आपको बता दें कि नईदी के शमदों की शाथ मेल जो तथा आपशी वीचारों को अधन परदान दिंचरया में कुछ शकार्तमक परिवर्तन भी लाएगा। दोस्तों यशमीर इद्पात का आपको द्यान रखना चाहिए। आपकी कोई भी यज़िन सराव जीद्ग न न नहीं μέlgen रूट आ मैं इस बात प्रस्तिती और आपके निगले का परिणाम बेना जाने ही आप आगे बढ़ रहे हैं जिसके वजशी आपके आशपास की लोगों की तकलिप का शामा भी आपको करना पर सकता है इसको प्रांदोस्तों येश्र में अगर आपकी केरेर को लेकर बात के अर्थात आपके वयोशाय की तो दोस्तों येश्र में होन कल दोवरा कोई वयोशाय की सूचना आपको परापत हो सकती है जो आने वाले श्रमे में आपके लिए फायदमन शायुद होंगी प्रणतों आपको बदा दें कि मार्केटेक समधिक कारियों में बहुत सदक्तार रखनी जल्वी होगी और फिश में ध्यान रखें कि जराश्ची गलती बहुत सोपी रधिकारियों की नराजगी सेहन करने पर सकती है शाथी दोस्तों काम से समधित बातों में काईदे से समधित तकलीफ हो शकती है इसको पराद दोस्तों यश में आपके करेंट के लिज़ों समोंगे आपके होईशाय के लिज़ों समोंगे दोस्तों आपको बता दें कि वयशाय में नए प्रस्ताव भी आपको प्राप्त होंगे समय अनुकूल होगा दोस्तों आपको बता दें कि भरोशे मंद पार्टियों से आपको नए ओरडर भी यश में प्राप्त हो सकते हैं दोस्किक वता हुठ ईश्रव के ऐसाय की समयगे आपको बता दे कि दूसरों वयपार में पिजले कुछ श्रमें से जो भी गत्यूदियां रुक्वी थी यश में उन्हें दोबारा कारी रूप देने का उचित समय आ गया है प्रदू दोस्तों आर्थिक्स देती में किसी परकार के नुक्षान होने की अशंका भी वन रही है प्रतर होगा कि सबी पस्तियों में अपने उपस्ति अवश्च रखे दोस्तों ये आपके लिए यश में बहुत ही मैत पूर शाबिद होंगे और इशको प्राहन दोस्तों ये आपके केरे के लिए जो समय होंगे आपको बता दे कि काम करते वक्त पूरे तरशे उन पर अपने ध्यान को गंदर दखे ये आपके शफलता की कुझी होगे दोस्तों में आपके वाय शाय के लिए जो समय होगे दोस्तों आपको बता दे कि याश में मरतमार वाय शाय के अलवआ कुछ अन्य छीत्रों में आपका ध्यान रहेगा दोस्तों यश में नई उपलब्धी भी आपको बना रहेगा और ये जो समय होंगे बहुत भी बहतरी शमयों में से एक समय होगा ध्यान रखिए कि कुछ लोग आपकी वेना मृता का गरत फायदा भी उठा सकते हैं या पर इनका प्रयाश कर सकते हैं तो दोस्तों इन लोगों समद्ध आपके लिए बहुत ही मधूर रहेंगे परवजन तथा अमध परमोद में आपका शमय वईतित होगा जिनसे घर का महल भी बहुत ही मधूर रहेंगे शादी दोस्तों ये शमय आपको अपने अड़ियल रवाव पर सहीम रखना चाहिए क्योंकि ये आपके परिवा बहुत ही अच्छा रहेगा प्रेम शमय वहतित होगा दोस्तों आपको बदा दें कि पारिवर्ग जोन में एक के बाद एक परिशानय भी आशकती है प्रहदों दोस्तों परिश्तियों को शमालने का धाय तो भी आपको ये शमी निमाना है इस बात पर गौर करें इसलिए त खटास उत्पन हो शकती है तो दा समनों में भी दुरियां आ सकती है तो दोस्तों ये शमी आपका महत्मुन दायत होगा इस सभी चीजों को समाले की इसको बना दोस्तों ये शमी अगर आपकी स्वास्त को लेकर बात करें तो दोस्तों ये शमी आपका स्वास्त तो उत्तम गर के किसी सदे से के स्वास को लेकर चिंता भी रहा शक्ती है यश में उनका उचित्त इलाज लेना आपके लिए बहुत ही जर्य होगा और इसको प्रावन दूसरे यश में आपके स्वास के लिए समोंगे आपको बता दें कि माशिक तरह को जैसे हार्मन शमंदी बदलाव भी आएंगे योगा और मेटरिशन करना यश में आपके लिए बहुत ही आफशो होगे इसको प्रावन दूसरे यश में आपके स्वास के लिए समोंगे आपके हेल्थ के लिए समोंगे दोस्तों आपको बता दें कि किसी परकार की इंफेक्शन होने की भी इस्तिती बन रही है शादि दोस्तों जोडों में दर्द या फिर वाई विकार भी आपको परिशान कर सकती है इसको प्रावन दोस्तों यश में आपके हेल्थ करीज समोंगे आपके स्वास्त के लिट नहीं करना चाहिए तो दोस्तों इन सभी चिनों का ध्यान रखेए आपके श्वास्त के लिए बैतर होगे और यशमी आपका भागी शाली रंग रहेगा लाल और भागी शाली अंक रहेगा पाँच